नमस्कार दोस्तों, तो I am sure कि आपने कल यहाँ पर एक न्यूज़ सुना होगा जहाँ पर बताया गया है कि Vodafone भारत के खिलाफ, भारत सरकार के खिलाफ यहाँ पर 22,000 करोड़ की जो आर्बिट्रेशन का केस है उसको जीत लिया है बेसिकली। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ये केस चल कहां पे रहा था और आखिरकार ये पूरा मामला क्या है, इसका बैकग्राउंड जानना आपको काफी ज्यादा जरूरी है। और स्पेसिफिकली आजकल जब हम बात करते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की, तो ये जो पर्टिकुलर केस है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं हुआ क्या है आखिरकार, what was happened. तो आपको पता होगा कि हमारे देश के अंदर एक कंपनी थी, एक टेलीकॉम कंपनी थी जिसका नाम था हच। आपने देखा ही होगा, एक छोटा सा पपी रहता था। I am sure कि आप सब लोग उसके बारे में जानते होंगे। तो 2007 में क्या हुआ कि Vodafone की जो कंपनी है उसने भारत की जो हच है, हचिसन जिसको कहा जाता है, उसको खरीद लिया। अब इसको देखते हुए क्या होता है कि हमारे देश में या फिर बाकी देशों में अगर आप देखोगे एक पर्टिकुलर tax होता है जिसको कहा जाता है कैपिटल गेन। सिंपल तौर से अगर मैं आपको समझाऊं तो सपोज मैं कहता हूं कि आपने पांच साल पहले गोल्ड खरीदा था जिसकी वैल्यू एक लाख रुपए थी और आज के डेट में उस गोल्ड की वैल्यू हो गई डेढ़ लाख रुपए। तो आपने ये जो पचास हजार रुपए एक्स्ट्रा कमाया, तो एक तरह से क्या हुआ, ये जो आपका कैपिटल था, जो गोल्ड है वो क्या हुआ, कैपिटल है। तो इस कैपिटल पे आपको कितना गेन हुआ है, ये हुआ है पचास हजार रुपए का। तो इस पचास हजार पर जो आपको गेन हुआ है इसके ऊपर आपको tax पे करना पड़ता है, इसी को कहते हैं कैपिटल गेन्स tax. तो यहां पर देखिए क्या हो रहा है कि Vodafone जो है वो हच को खरीद रहा है, राइट। उस केस में यहां पर क्या हुआ, हच को यहां पर कैपिटल गेन हुआ। तो इसके लिए क्या होता है कानून के अंदर कि कोई भी कंपनी जब पेमेंट करती है तो Vodafone ने इस केस में क्या हुआ, हच को यहां पर पेमेंट की। तो कानून के अंदर यह है कि आपको जो tax है, ये जो कैपिटल गेन होगा हच को, वो पहले से ही विथहोल्ड कर देना चाहिए Vodafone को। मतलब कि Vodafone, अगर सपोज मैं कहता हूं कि यहां पर हच को जो है करीब एक करोड़ रुपए सरकार को पे करने हैं, ठीक है, कैपिटल गेन के तौर पर, तो Vodafone क्या करेगा, जितना भी पेमेंट करेगा हच को, सपोज मैं कहता हूं पचास करोड़ का पेमेंट कर रहा है, लेकिन एक करोड़ यहां पर हच को तो पेमेंट करना ही है सरकार को एज अ tax. तो यहां पर क्या होता है कि एक करोड़ जो है वो Vodafone पहले ही यहां पर विथहोल्ड कर लेता है। मतलब पचास करोड़ की जगह Vodafone हच को कितना देगा, उनचास करोड़ देगा, और एक करोड़ कहां पर चला जाएगा, ये सरकार के पास चला जाएगा। तो इसी को कहा जाता है विथ होल्डिंग tax, ठीक है। तो यहां पर सरकार का कहना था कि ये जो पूरा कैपिटल गेन्स tax हुआ है और आपको विथहोल्ड करना चाहिए था, इसका अमाउंट बनता है करीब बाईस हजार करोड़ रुपए, जो कि यहां पर Vodafone को देना चाहिए भारत सरकार को, लेकिन यहां पर Vodafone ने नहीं दिया है। तो ये पूरा मामला क्या हुआ, ये चला गया परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, ठीक है, जो कि आपको नेदरलैंड के अंदर हेग में मिलेगा। तो इस पर्टिकुलर कोर्ट ने यहां पर अब यह बताया है कि जो दो देश के बीच में यहाँ पर एक ट्रीटी हुई थी उसको यहाँ पर देखते हुए ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ पर फेयर ट्रीटमेंट नहीं किया गया है Vodafone के साथ, और यहाँ पर जो आपका डिसीजन है वो Vodafone के फेवर में जाता है, और यहाँ पर जो सरकार डिमांड कर रही थी 22,000 करोड़ का एज अ tax, वो गलत है बेसिकली। अब आपके मन में बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे तो मैं काम करता हूं, इसका बैकग्राउंड आपको समझाता हूं। देखिए, मई 2007 में Vodafone ने हचिसन जो है इसको 11 बिलियन डॉलर में करीब 67% इसका स्टेक खरीद लिया। मतलब कि हच का जितना भी काम था, मोबाइल टेलीफोनी था या फिर अदर जो एसेट्स वगैरह थे, उसको 11 बिलियन डॉलर में खरीद लिया। तो बेसिकली यहां पर क्या हो रहा है, हच को यहां पर कैपिटल गेन हो रहा है। हच के पास ये 11 बिलियन डॉलर आ रहे हैं, तो यहां पर हच को एक तरह से कैपिटल गेन हो रहा है, राइट। तो यहां पर हच को क्या करना था, पेमेंट करना था, लेकिन हच नहीं करेगा इस केस में। यहां पर क्या करना चाहिए था, Vodafone को पहले ही यहां पर जो tax का अमाउंट है वो अपने पास रख लेना चाहिए और बाकी पेमेंट हच को देना चाहिए, और जो tax का अमाउंट रोका है Vodafone ने वो सरकार के पास चला जाता। तो यहां पर सबसे पहले क्या हुआ कि मई 2007 में ये आपकी डील हो जाती है। फिर उसी साल 2007 के सितंबर में भारत सरकार ने Vodafone से डिमांड किया कि आपको करीब 7,990 करोड़ रुपीस ये एज अ कैपिटल गेन्स जो है, जो आपको विथहोल्ड करना चाहिए था, वो सरकार को पे करना है। तो अब Vodafone इससे नाखुश हो गया। Vodafone का आप देखिए तर्क क्या था, Vodafone का कहना था कि जो भारत के कानून के हिसाब से इनकम tax एक्ट 1961 अगर आप देखोगे तो वहां पर इस तरह की कोई भी चीज नहीं की गई है। जिस तरह की हमने डीलिंग की है वहां पर ऐसा नहीं बताया गया है कि हमें इस तरह की चीजें करनी और हम आपको लायबल नहीं है ये 7990 करोड़ पे करने के लिए। तो लेकिन भारत सरकार का कहना था कि नहीं, ये अमाउंट पहले ही आपको आपको रोक लेना था और पेमेंट करनी थी। लेकिन Vodafone क्या कह रहा है, नहीं हम पेमेंट नहीं करेंगे क्योंकि यहां पर ऐसा कानून में नहीं है। तो इसको देखते हुए अब क्योंकि भारत सरकार ने तो डिमांड कर दिया था जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, तो Vodafone क्या किया, Vodafone बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर अपना एक पिटीशन डाल दिया कि भारत सरकार ने ये जो डिमांड किया है 7990 करोड़ का, ये गलत है, ये हम ये जो है डिमांड नहीं होना चाहिए एज पर दी भारत का जो एक्ट है इनकम tax एक्ट 1961। तो यहां पर जो आपका जजमेंट आया बॉम्बे हाई कोर्ट का, वो आपका सरकार के फेवर में आया, जो tax डिपार्टमेंट है, इनकम tax डिपार्टमेंट है, उसके फेवर में आया। बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला कि नहीं, भारत सरकार सही कह रही है, यहां पर आपको पेमेंट करनी होगी। अब इसको देखते हुए Vodafone ने क्या किया, फिर इस पर्टिकुलर चैलेंज को सुप्रीम कोर्ट के अंदर यहां पर फर्दर चैलेंज कर दिया, वहां पर पिटीशन डाल दिया ना। अब यहां पर एक इंटरेस्टिंग मोड़ आता है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने एक्चुअली जो बॉम्बे हाई कोर्ट की जजमेंट थी उसको ओवर रूल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने देखिए 2012 में क्या कहा कि यहां पर जो बॉम्बे हाई कोर्ट ने फैसला सुना है ये गलत है। As per income tax act 1961 यहां पर ऐसा देखने को मिल रहा है कि Vodafone की जो बात है, उसका जो इंटरप्रिटेशन है कि हमें कोई tax यहां पर नहीं पे करना, ये बात सही है, और जो सरकार ये tax मांग रही है वो यहां पर गलत हो जाता है। आप सोच के देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने 2012 में ये जजमेंट सुना दिया था, लेकिन अब भारत सरकार इससे खुश नहीं थी। अब देखिए यहां पर यही दिक्कत आ जाती है हमारे देश के अंदर, क्या हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कई सारी चीजों की बात करते हैं, लेकिन किस तरह से यहां पर कंपनियों को काफी मुश्किल होता है। आप देखिए अब यहां पर क्या होता है, अब आपको पता ही है कि जो लेट प्रणब मुखर्जी जो हैं उस समय वित्त मंत्री थे भारत सरकार के अंदर। तो यहाँ पर सरकार ने ये डिसाइड किया कि सुप्रीम कोर्ट का अब जजमेंट आ गया है, तो अब हम एक काम करते हैं कि ये जो आपका टैक्सेशन का रूल है इसको हम रेट्रोस्पेक्टिवली यहां पर चेंज कर देते हैं। मतलब कि आप 2012 में जाकर पहले का जो एक्ट है उसमें चेंज कर रहे हो ताकि Vodafone को कंपलसरी यहां पर जो पेमेंट है वो करनी पड़ जाए। और यही जो केस है इसको कहा जाता है रेट्रोस्पेक्टिवली tax, ठीक है, जो आप पहले मतलब आप फ्यूचर में जाकर पहले की चीजों में बदलाव कर रहे हो ताकि कंपनी को यहां पर पेमेंट करना पड़े, इसी को रेट्रोस्पेक्टिवली कहा जाता है। और ये जो आपका एक्ट है ये आपका यहां पर पास भी कर दिया गया पार्लियामेंट के द्वारा, और ये बहुत ही ज्यादा इनफेमस केस बन गया। मतलब इसकी बहुत ज्यादा आप कह सकते हो चर्चा हुई थी रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन केस के मामले में। I don't know आप में से कितने लोग को याद होगा, लेकिन ये काफी ज्यादा चर्चा में आ गया था। और इसको लेकर जब ये पास हुआ इंडियन पार्लियामेंट से तो ग्लोबली काफी ज्यादा यहां पर बैकलैश हुआ था भारत सरकार के खिलाफ कि भारत सरकार इस तरह से कैसे कर सकती है। देखिए सभी लोग यहां पर रेट्रोस्पेक्टिवली चेंज करते हैं टैक्सेशन में, लेकिन कुछ क्लैरिफिकेशन के लिए चेंज किया जाता है। ऐसा नहीं किया जाता कि अब आप खुद सोच के देखो, यूपीएससी ने आपको सिलेबस दे दिया है कि ये ये पढ़ के जाना है, आप exam में गए तो यहां पर अब यूपीएससी कह रही है कि नहीं हम चेंज कर देते हैं रूल में, आपको ये वाला चीजें भी पढ़नी थी, तो क्या ये सही होगा? कुछ वैसा ही यहां पर सिस्टम हो गया कि यहां पर अब कोई कंपनी भारत के अंदर आ रही है काम करने के लिए और वो सोच के आ रही है कि ये ये हमें tax पे करना पड़ेगा, हर कंपनी ऐसा ही करती है। तो यहां पर अब भारत सरकार ने क्या किया, उस कंपनी से और tax लेने के लिए रेट्रोस्पेक्टिवली यहां पर टैक्सेशन में बदलाव कर दिया ताकि उसे और ज्यादा tax लिया जाए। लेकिन यहां पर अब देखिए क्रिटिसिज्म बहुत ज्यादा होने लग गया, तब यहां पर भारत सरकार ने कहा चलो हम Vodafone के साथ आपस में मिलकर चीजों को सेटल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन यह ऐसा नहीं हो पाया बेसिकली। और आगे आपको पता ही है 2014 में यहां पर सरकार बदल गई, एनडीए सरकार आई, और आपको पता है कि एनडीए सरकार का एक जो पर्सपेक्टिव था, एक आपका यह था कि बिजनेस फ्रेंडली होगी, ऐसा होगा। उन्होंने भी ये बोला कि हम आगे से कोई भी ऐसा फ्रेश जो tax है वो वो यहां पर डिमांड नहीं करेंगे, ठीक है। और ऐसा माना जा रहा था कि नई सरकार के साथ जो Vodafone का डील है वो चीजें सुधर जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहां पर भी जो नई सरकार आई उसने भी इस डील को कैंसिल नहीं किया और एक तरह से जो आपका पूरा केस है उसको कंटिन्यू रखते गई। अब इन सारे चीजों को देखते हुए फाइनली जो है Vodafone ग्रुप ने यहां पर क्या किया, एक इन्वेस्टमेंट ट्रीटी हुआ था नेदरलैंड और भारत के बीच में इन द ईयर 1995। पहले ध्यान से सुनो ये क्या है। यहां पर बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी बीआईटी, ये किसके बीच में हुआ, भारत और नेदरलैंड के बीच में हुआ। कौन से साल में, 1995 में। तो इस ट्रीटी के अंदर एक क्लॉज है, क्लॉज 9, इसको इन्वोक कर दिया। अब इस क्लॉज में बेसिकली क्या होता है कि अगर कोई कंपनी यहां पर खुश नहीं है तो अगर वहां पर जजमेंट कोई दूसरा आ रहा है और कंपनी चाहती है कि नहीं हम इसको फर्दर चीजों को परस्यू करा जाए, तो यहां पर अब देखिए क्या हुआ था, भारत सरकार ने रेट्रोस्पेक्टिवली चेंज कर दिया, लेकिन इस ट्रीटी के अंदर यहां पर ऐसा बताया गया था, आपको मैं बता देता हूं इस ट्रीटी के बारे में, कि ये दोनों देश के बीच में अच्छा प्रमोशन हो, लोग ज्यादा इन्वेस्टमेंट करें, जो इन्वेस्टर हैं उसको प्रोटेक्शन मिल सके, सिक्योरिटी मिल सके, मतलब कि वो इन्वेस्ट कर रहा है ऐसा ना हो गलत तरीके से उससे tax मांगा जाए। ये पूरा आपका इन्वेस्टमेंट ट्रीटी हुआ था नेदरलैंड और भारत के बीच में नवंबर 6 1995 को। तो यहाँ पर बेसिकली Vodafone अब क्या करती है, इस ट्रीटी का क्लॉज 9 यहाँ पर लगा देती है और ये केस आपका चला जाता है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में। मैंने अभी जो आपको स्टार्टिंग में बताया, डोंट वरी, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, एक क्वेश्चन भी मैंने इसके ऊपर डाला है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, ठीक है। तो ये केस चला गया, लेकिन आप में से कई लोगों को एक क्वेश्चन आना चाहिए। आप में से लोगों ने सुना होगा यार Vodafone तो इंग्लैंड की कंपनी है, ब्रिटेन की कंपनी है, तो यहां पर नेदरलैंड कहां से बीच में आ गया। अब देखिए यहां पर Vodafone ने क्या किया था, Vodafone ने बेसिकली क्या किया कि उसने, Vodafone ने बोला कि भारत का जो हज की कंपनी हमने खरीदा है वो इंग्लैंड वाली कंपनी से हमने नहीं खरीदा है। हमने क्या किया है कि जो Vodafone की नेदरलैंड के अंदर, डच के अंदर, डच की एक यूनिट है, मतलब Vodafone का ही एक यूनिट है नेदरलैंड के अंदर जिसका नाम है Vodafone इंटरनेशनल होल्डिंग, ठीक है। इस कंपनी ने भारत की हज की कंपनी को खरीदा है। तो यहां पर एक तरह से डील किसके बीच में हो गया, अब नेदरलैंड और भारत के बीच में हो गया। इसलिए यहां पर Vodafone ने क्या किया था, ये जो ट्रीटी है इसका क्लॉज 9 यहां पर अप्लाई कर दिया और इसीलिए ये जो केस है वो आपका आर्बिट्रेशन में चला गया था। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि यहां पर जो आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल है, ये जो परमानेंट आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल, इनका यहां पर अब फैसला आया है कि जो भारत सरकार के द्वारा रेट्रोस्पेक्टिवली tax में चेंज किया गया था ये गलत है। जो ट्रीटी यहां पर अपनाई गई थी दोनों देश के बीच में उसके विरुद्ध जाता है ये, और यहां पर भारत सरकार को ये जो tax की डिमांड है अब Vodafone से नहीं करनी चाहिए। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि इस कोर्ट ने यहां पर एक कंपनसेशन देने के लिए भी बोला है भारत सरकार को कि यहां पर Vodafone का इतने समय से केस चला है, इतना रुपए खर्च हुआ होगा, तो करीब 40 करोड़ रुपए यहां पर भारत सरकार को जो है Vodafone को रीइंबर्स करने होंगे, वापस देने होंगे। ऑल्दो मैं बता दूं कि जितना भी डिमांड किया था भारत सरकार ने Vodafone से tax के फॉर्म में, वो Vodafone ने कोई भी पेमेंट नहीं किया था, तो उसको तो भूल जाइए क्योंकि अब यहां पर फैसला आ गया है और Vodafone अब पेमेंट नहीं करेगा। लेकिन भारत सरकार को अब उल्टा यहां पर 40 करोड़ रुपए पे करने हैं। अब यहां पर बात आती है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री का इसके ऊपर क्या कहना है। देखिए अभी ये पूरा केस कल ही आया है, तो यहां पर फाइनेंस मिनिस्ट्री ने जस्ट ये कहा है कि हम इसके ऊपर एग्जामिन करेंगे कि ये पूरा केस और हम इसको किस तरह से परस्यू कर सकते हैं। ऑल्दो यहां पर मैं जब इसके बारे में रिसर्च कर रहा था तो कई सारे जो एक्सपर्ट्स थे उनका यह मानना था कि अब शायद कोई फॉर्मल चैनल नहीं बचा है इसको अपील करने के लिए, और यहां पर हो सकता है कि जो सरकार है वो टेक्निकल बेसिस पर यहां पर वापस से परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जा सकती है, लेकिन इसका कोई बहुत ज्यादा फायदा होने वाला नहीं है। इसके अलावा भी कई सारे एक्सपर्ट्स ये भी कह रहे थे कि सिंगापुर के हाई कोर्ट में यहां पर अपील किया जा सकता है, ठीक है। इनफैक्ट यहां पर कुछ लोग का यह कहना था कि सरकार को इसको यहीं खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि पहले से यह सबको मालूम था कि ये जो रेट्रोस्पेक्टिवली चीजें की गई हैं ये कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट हो गया, भारत की इमेज हो गई, इसको कहीं ना कहीं यहां पर खराब करती है। तो ये पूरा मामला था दोस्तों। आई होप कि आपको इसके बारे में लगभग सभी कुछ जो है अब आपको पता चल गया होगा। अब जाने से पहले मैंने आपसे बोला था कि कोई क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, ये रहा आपका question regarding permanent court of arbitration. इसको आप सॉल्व कर दीजिए, आपको सभी कुछ लगभग इसमें पता चल जाएगा। इसका आंसर जो है मैं अपने हमेशा की तरह इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही और टेलीग्राम चैनल पर भी इसका यहाँ पर जो है आंसर मैं डाल दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हो। अब बा, बाकी आपको पता है कि मैं डेली यहाँ पर एक एमसीक्यू भी डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हैं। अगर आपको StudyIQ पर मेरे इकोनॉमिक के कोर्स खरीदने हैं तो आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं, वहाँ से आपको मिल जाएगा। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.